Welcome to BollyGirl. After the watching Bhediya, we really impressed by this film because we didn't expect like this. Movie के स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स कई ज़्यादा हैं मूवी के वीक पॉइंट्स से। मूवी अपने नैरेटिव, अपना new genre and unusual presentation को बहुत अच्छे से दिखाती है एंड नो डाउट कि ये फिल्म इंडियन सिनेमा के लिए फ्यूचर मेकिंग फिल्म है। In this video we will discuss कि इस फिल्म में ऐसे क्या एलिमेंट्स हैं जो इस मूवी को फ्यूचर कल्ट सिनेमा बनाती है। This is a discussion video, so हम ज़रूर चाहेंगे कि आप सभी भी हमारे साथ इस डिस्कशन में शामिल हो।
पता है ये बात घर के बाहर छुपकर कौन सुन रहा था? एक खतरनाक भेड़िया।
Number one, different concept. Bhediya का एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट एलिमेंट है जिस मूवी को एक न्यू जोनर देता है and that is werewolf concept. हमारे इंडियन सिनेमा में वेयरवुल्फ कॉन्सेप्ट पर बहुत कम ही फिल्में बनाई गई हैं and still it has not been developed. इससे रिलेटेड हमने बस कुछ सीरियल एंड कुछ एक मूवीज ही देखी हैं। पर्सनली आई थिंक इस मूवी के पास एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट है जिसकी वजह से ये एक फ्यूचर कल्ट सिनेमा में शामिल होता है। ऑलरेडी हमने मूवी शमशेरा के थ्रू इस चीज़ को फील किया है कि एक न्यू जोनर फिल्म कैसी होती है। अभी तक हमने वेयरवुल्फ रिलेटेड फिल्म सिर्फ हॉलीवुड में ही देखी है एंड ये हॉलीवुड के लिए कोई नई बात नहीं है, बट हम सभी को ये समझना चाहिए this is the new genre for Indian cinema और अब हमें भेड़िया जैसी फिल्म देखने को मिल रही है। So we must be appreciate this film for future of Indian cinema. And I think इस मूवी का डिफरेंट कॉन्सेप्ट ही एक स्ट्रॉन्ग एलिमेंट है जिसकी वजह से ये एक फ्यूचर कल्ट सिनेमा बनती है। बाय द वे, आप इस बारे में क्या सोचते हैं? Do let us know in the comment.
इच्छाधारी तो नागिन होती है।
क्यों, सिर्फ नागिन के पास लाइसेंस है क्या इच्छाधारी होने का?
Number two, connections. We already know this is the part of horror comedy universe जिसमें हमने स्त्री एंड रूही जैसी फिल्म देखी है। In the recent years this is the trend कि जब हमें कई मूवीज़ का इंटरेस्टिंग कोलैबोरेशन देखने को मिलता है एंड आई थिंक ऐसा कोलैबोरेशन ऑडियंस की क्यूरियोसिटी को बूस्टअप भी करती है। मूवी भेड़िया में हमने राजकुमार राव एंड अपार शक्ति खुराना का एक छोटा सा कैमियो अपीयरेंस देखा है जो इस मूवी को परपेंडिकुलर मूवी स्त्री से कनेक्ट करता है। इन द फ्यूचर हम स्त्री एंड भेड़िया का एक अमेजिंग कोलैबोरेशन देखेंगे जो अभी से हम सभी की एक्साइटमेंट को बढ़ाता है एंड इंडियन सिनेमा को एक न्यू जोनर देता है। May be in the future ऐसा होने लगे कि हमें ज़्यादातर फिल्म के अमेजिंग कोलैबोरेशन देखने को मिले एंड मेकर्स पहले ही रेडी हो उस कनेक्शन को दिखाने के लिए, जैसे कि हम भेड़िया एंड स्त्री के केस में देखेंगे। पर्सनली आई थिंक ये एक बहुत बड़ा एलिमेंट है जो इस मूवी को फ्यूचर कल्ट सिनेमा बनाता है। आपको क्या लगता है, I am right और wrong? Do let us know in the comment.
कल रात को क्या खाया था?
प्रकाश।
प्रकाश के साथ खाना खाया था। हाँ, खाना खाया।
Number three, meaningful narrative. किसी भी मूवी का एंड गोल अपने मीनिंगफुल नैरेटिव को दिखाना होता है, जिससे ऑडियंस के लाइफ में कुछ अनएक्सपेक्टेड चेंजेस आ सके। पर्सनली हमें मूवी भेड़िया की पंच लाइन ने इम्प्रेस किया है। जब जब कैरेक्टर्स को मूवी का नैरेटिव बताने का मौका मिला है, वो उसमें पीछे नहीं हटे हैं, भले ही चाहे वो कृति सैनन हो या फिर Abhishek Banerjee. If you remember so Abhishek Banerjee का एक डायलॉग आता है, प्रकृति है तो प्रगति है। दैट इज द डायलॉग जो ऑडियंस को एक खास मैसेज देता है। सो आई थिंक अगर मूवी को trending memes and trending sequence के अकॉर्डिंग बनाया जाता है तो ऑडियंस के लिए मूवी कभी बोरिंग नहीं होती है, बल्कि ऑडियंस इसे एंजॉय करती है, जो हमने भेड़िया मूवी में देखा है। सो, अपनी मूवी के यूनिक प्रेजेंटेशन के थ्रू एक मीनिंगफुल नैरेटिव देना फ्यूचर के लिए एक न्यू जोनर हो सकता है। Number four, better VFX. इतनी criticism के बीच जहां ऑडियंस एक मूवी में सिर्फ खामियां निकालते हैं, इस टाइम पीरियड में भी भेड़िया को ज़्यादातर ऑडियंस अच्छा ही बता रहे हैं, बिकॉज इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी ने हम सभी को काफ़ी इम्प्रेस किया है। एंड वी नो दैट कि वेयरवुल्फ कॉन्सेप्ट पर बनी फिल्म में वीएफएक्स का एक बहुत बड़ा रोल होता है, जिसकी वजह से ही मूवी में पकड़ बनती है। एंड मूवी भेड़िया के वीएफएक्स ने हमें बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं किया है। एंड इसके वीएफएक्स को आदि पुरुष के वीएफएक्स से कंपेयर किया जा रहा है, which is really better than Adipurush. But as good audience हम सभी का पहला पर्पस कंपेयर करना नहीं होना चाहिए, बल्कि मूवी को एंजॉय करना होना चाहिए। हमें ऐसा लगता है हमारी इंडियन सिनेमा में आने वाली सभी मूवीज को ऐसे वीएफएक्स की ज़रूरत है, which makes movie watchable.
बच्चों ने पूछा, कौन है? तो भेड़िया बोला।
Number five, conclusion. As always ये हमारे वीडियो का कंक्लूजन है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मूवी भेड़िया में कुछ खामियां नहीं है, बट हम उसे इग्नोर कर सकते हैं, बिकॉज एक डिफरेंट कंसेप्ट पर फिल्म बनाना अपने आप में ही एक चैलेंज होता है। ऐसे में माइनर मिस्टेक होना नेचुरल है, बट एक गुड सिनेफाइल को उसके अप्रिशिएशन के लिए उसे इग्नोर करना चाहिए। मूवी में कुछ चीज़ें और भी अच्छी हो सकती हैं, but still that was good experience for our team. हमारी टीम ऐसी मूवीज़ को ऑलवेज अप्रिशिएट करती है एंड आगे करेगी भी। And our almost conclusion is that कि ये मूवी 2022 की बेस्ट मूवीज़ में आती है and we loved it. What do you think about it? Do let us know in the comment.
पता नहीं है मैं हर रात क्या करता हूँ। मेरे बॉडी के अंदर भेड़िया घुस गया, भेड़िया। रामपुरी चाकू जैसे नाखून निकलते और ड्रैकुला जैसे दांत।
तो चलिए that's wrap on this video. आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं विद इट्स BollyGirl, जहां आपको एंटरटेनमेंट एंड सिनेमा से रिलेटेड चीज़ें मिलती रहेंगी। वीडियो खत्म होने से पहले आप हमें बताएं कि आप इस मूवी से रिलेटेड क्या थॉट्स रखते हैं। आप हमें अपने थॉट्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कर सकते हैं। विद इट अगर आप सभी को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें for which you want. Bye bye.